नमस्कार दोस्तों, current affair A to Z में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम Pink Bollworm के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। Pink Bollworm ये क्या होता है कि कॉटन प्लांट को इफेक्ट करता है, ठीक है। तो रिसेंटली क्या किया गया है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी जो है उसने हरियाणा में pink boll resistant GM cotton plant का हरी झंडी दे दिया इनको ग्रो करने के लिए on a limited field trial, ठीक है। हरियाणा में ये चीज़ होगा। तो अब आते हैं, ये देखिए न्यूज़ है 27 फरवरी आज का न्यूज़ है। तो सबसे पहले what is the pink bollworm होता क्या है, तो वो क्या है, it is one of the most destructive pest of cotton, ठीक है। वो क्या करता है कि कॉटन का जो भी फल होता है उसके सीड को ये पूरी तरह से खा जाता है और अंदर के फाइबर को पूरी तरह से बर्बाद कर देता है, ठीक है। उसका साइंटिफिक नेम क्या है, पेक्टिनोफोरा गॉसिपेलिया, ठीक है। और डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, ओरिजिनली नेटिव टू इंडिया है, ध्यान रखिएगा नेटिव टू इंडिया है, but it is now recorded in nearly all the cotton growing countries of the world. तो cotton mainly cotton growing countries कौन कौन से है, तो इजिप्ट हो गया, चाइना हो गया, यूएस हो गया। तो ये अब हर जगह ये डिजीज़, ये पेस्ट सबको मिलता ही है कॉटन, ठीक है। हम देखो इसका इकोलॉजिकल थ्रेट क्या है इस पेस्ट का, तो pink bollworm are major pest of cotton, ठीक है। ये कॉटन प्लांट को अफेक्ट करता है। Adults only last for two weeks but female will lay two hundred और मोर एग। समझ रहे हो, एक फीमेल कितना दो हंड्रेड, दो हंड्रेड, दो सौ से ज़्यादा एग देती है, और जो मे एडल्ट रहता है वो दो वीक तक जिंदा रहता है। Adults lay egg on cotton ball once has the larvae eat the seeds and damage the fibre of the cotton, reducing the yield and quality. तो जैसे अगर मान लो एक कॉटन हंड्रेड परसेंट यील्ड उसका हो रहा था, तो ये क्या क्या अगर उसमें Pink Bollworm पेस्ट लग गया तो वो उसका यील्ड कितना घटा देगा, तीस परसेंट चालीस परसेंट यील्ड बचा, ठीक है, क्योंकि वो उस बॉल को जो कॉटन बॉल होता है उसको पूरी तरह से ये बर्बाद कर देता है। नेक्स्ट है, when the larvae mature they cut out the ball and drop to the ground, ठीक है। ये प्लांट है मान लो, ठीक है, ये मान लो बॉल है, तो वो क्या करता है, काट देता है, तो वो ज़मीन में गिर जाता है और पूरी तरह से बर्बाद हो जाता है, वो किसी काम का नहीं रहता है। It has also been observe to attack hibiscus, okra and hollyhock plant को भी ये इफेक्ट करता है। ये केवल कॉटन को ही नहीं, लेकिन hibiscus, okra and hollyhock plant को भी ये इफेक्ट करता है। अब देखिए यहाँ पे अगर एक तो ये है जेनेटिकली मॉडिफाइड कॉटन है। तो सबसे पहले इसके कौन, इसका मतलब किसके पास पावर है, अथॉरिटी है जेनेटिकली मॉडिफाइड को हरी झंडी दिखाने के लिए, तो वो करते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी, ठीक है। ये अगर इसने कहा, इसने हरी झंडी दी कि हाँ आप ग्रो कीजिए, तभी ग्रो किया जाएगा, नहीं तो आपके ऊपर केस बन जाएगा अगर आप विदाउट देयर नोटिस आप अगर ग्रो करते हैं। और ये किस मिनिस्ट किस एक्ट के थ्रू है, तो ये इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के थ्रू ये चीज़ बना था 1986, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखिएगा, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट। तो इस वीडियो में इतना ही, चलिए धन्यवाद।